हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? और आ गया है सावन makeup look. तो यहाँ पर मैंने डार्क ब्लू कलर की साड़ी डाली हुई है और उसमें थोड़ा सा ग्रीन कलर भी है। तो और ब्लाउज की डिज़ाइन आपको फ्रेंड्स कैसी लग रही है कमेंट में मुझे ज़रूर बताना। और यहाँ पर सबसे पहले मैंने फेस वॉश मेरा पहले से ही था और मैंने उसको बेड वाइप से फेस को साफ़ कर लिया है। तो उसके सबसे पहले क्या होता है, टोनर डालना होता है। इस जो स्किन केयर है वो मैं पहले कर रही हूँ और आप लोगों को भी स्किन केयर प्रॉपरली करना चाहिए। तो मैं यहाँ पर स्किन केयर में मैंने गुड वाइब्स का राइस ब्राइटनिंग टोनर डाला है। उसके बाद सीरप आती है, सीरम की बारी, तो सीरम भी मैंने लगाया है। तो ये भी है जो है गुड नाइट गुड वाइब्स का एलिप गुडनेस का सीरम है। तो ये भी ले लेंगे थोड़ा सा और लगा लेंगे। और यहाँ पर क्या है, इसका जो है रिजल्ट काफ़ी अच्छा है। मैंने इसको जो है तीसरी बार मंगाया है, काफ़ी अच्छा इसका रिजल्ट है। आप देख सकते हैं चेहरे पे अलग ही साइन आ जाती है, ये देखिए। और उसके जो है दो तीन मिनट बाद आप दूसरा स्टेप करिएगा, जो भी स्किन केयर है उसमें ये देखिए आप ग्लो देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा ग्लो ये प्रोवाइड करता है। ये रोज़ हिप का गुड वाइब्स का सीरम है फ्रेंड्स, और इसकी वीडियो मेरे चैनल पर जो है मैंने रिव्यू में डाल दिया है, आप लोग जा कर के चेकआउट कर सकते हैं। और पर्पल अनबॉक्सिंग जो मैंने की है उसमें भी ये मैंने दिखाया है। तो ये मैंने फ़िलहाल अभी मंगाया हुआ है। उसके बाद मैंने यहाँ पर केसर की ब्राइटनिंग क्रीम लगाई हुई है और ये भी गुड वाइब्स की है, तो इसको भी मैंने न्यू परचेज़ किया है, तो इसको भी लगा लेंगे। इसका भी रिजल्ट काफ़ी अच्छा है, ये मैंने दूसरी बार मंगाई है, तो इसको लगा लेंगे और स्किन केयर प्रॉपर कर लेंगे, उसके बाद ही मेकअप करेंगे, क्योंकि स्किन केयर करने के बाद मेकअप जो करते हैं एक तो लॉन्ग लास्टिंग हो जाता है, दूसरा क्या है हमारे स्किन पे उसका साइड इफ़ेक्ट नहीं पड़ता है, क्योंकि हम पहले से ही स्किन की केयर करे हुए होते हैं, क्योंकि प्रॉपर जो है स्किन को हाइड्रेट कर लेना चाहिए, उसके बाद ही मेकअप करना चाहिए। उससे क्या है आपका मेकअप लॉन्ग लास्टिंग रहेगा और अच्छा दिखेगा भी। तो चलिए क्रीम मैंने लगा ली है और उसके बाद आप फ़र्क देख सकते हैं। और यहाँ पर मैं पॉप एक्सो की लिप बाम लगा रही हूँ, इसका भी मैंने रिव्यू दिया है अपने चैनल पर। ये थोड़ी सी ना कलरिस है मतलब जैसे इसका ब्राउन कलर है लिप बाम का तो थोड़ी सा हल्का सा ब्राउन इसमें है शेड। और उसके बाद हम लगाएँगे स्किन केयर में बारी आती है सीरम की, सॉरी प्राइमर की। तो अब हम कलर बार का प्राइमर ले लेंगे। ये बहुत ही अच्छा सिल्की बेस प्राइमर है और आपकी स्किन में जो है बहुत अच्छे से जो है सिल्की बना देगा स्किन को। उसके बाद जो फाउंडेशन है बहुत ही अच्छे से आपकी स्किन पे ठहरेगा और मेकअप भी लॉन्ग लास्टिंग रहेगा। ये क्या है, ओपन पोर्स को बंद कर देता है ताकि पसीना जो है वो स्वेटिंग जो आपकी है वो नहीं होगी ज़्यादा। और ये मैं मिरर लेके आई थी मार्केट से, वही मैं दिखा रही हूँ क्योंकि मेरा मिरर जो बड़ा वाला था वो टूट गया है। तो फ़िलहाल इसी से काम चलाएंगे। उसके बाद जब मैं जाऊँगी मार्केट तो बड़ा लेके ऑनलाइन मुझे मंगाना है एक्चुअली, तो सर्च करूँगी उसके बाद मंगाऊँगी। और यहाँ पर मैंने लगाया है फिटमी मेबलिन फिटमी का फाउंडेशन है, इसका शेड नंबर है वन टू एट, तो ये भी मेरे शेड का है और काफ़ी अच्छा ये ग्लो प्रोवाइड करता है और अच्छे से स्किन टोन से मैच भी करता है। तो हाँ जी, इसको लगा लेंगे, स्किन टोन से मैच मैच कर रहा है तो अच्छा भी लगेगा। और मैं फाउंडेशन को स्विस ब्यूटी का ये मेरा ब्रश है, ये मैंने नायका से परचेज़ किया है, इसका भी वीडियो मैंने डाल दिया है। तो ये मैं क्या करूँगी, ब्रश से जो है अपने मेकअप को, फाउंडेशन को ब्लेंड कर लूँगी अच्छे से। आप चाहें तो स्पंज से भी कर सकते हैं। मैंने जब से ये ब्रश मंगाया है तो मुझे ये इतना अच्छा लगा है कि मैं इसी से ही अपना मेकअप जो है, फाउंडेशन और कंसीलर इसी से ब्लेंड करती हूँ। काफ़ी अच्छे से ब्लेंड हो जाता है। उसके बाद ये बीच बीच में पता नहीं क्यों ये ग्रीन लाइट आ रही थी, मैं समझ ही नहीं पा रही थी, मिरर की वजह से थी, पता नहीं किस वजह से थी। और ये मैंने अब बारी आती है मेबलिन फिटमी कंसीलर की। तो कंसीलर आप वहाँ लगा लीजिए हाईलाइट एरिया पर, और जहाँ पर आपको पिगमेंटेशन होती है, दाग धब्बे होते हैं। ये देखिए फिर से ग्रीन लाइट हो गई फ्रेंड्स, ये मुझे पता ही नहीं चला कैसे हो गई ये, तो इग्नोर करना इसको। और यहाँ पर हाईलाइट एरिया और जो पिगमेंटेशन एरिया है वहाँ पर जो है फिटमी का कंसीलर लगा लेंगे और अच्छे से उसको ब्रश से ही ब्लेंड करेंगे फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छे से ब्लेंड हो जाता है। और यहाँ पर क्या है कि साड़ी में हल्का सा ग्रीन कलर है, अगर आप देख दिख रहा हो आपको, इस वजह से मैंने चूड़ियों में भी मैचिंग ग्रीन की की है। और आई शेडो भी मैं ग्रीन वाला ही लगाने वाली हूँ। क्रीज लाइन पर मैं लगाऊंगी ब्राउन कलर। अच्छा, आप सबसे पहले लगा लेते हैं कॉम्पैक्ट। वैसे आप आई मेकअप भी पहले कर सकते हैं, उसके बाद कॉम्पैक्ट लगा सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। तो यहाँ मेरा है मेबलिन फिटमी का कॉम्पैक्ट है, इसका shade number one two eight है। और ये देखिए बड़े अच्छे से इसने मेकअप को अच्छा बना दिया है, बहुत ही अच्छा स्किन टोन से मैच मैच करता हुआ है ये। तो बस इसको लगा लेंगे और उसके बाद कंटोर वगैरह आप लगाना चाहें तो लगा लेंगे। हाँ, मेरे पास जो है कंटोर, ब्लश और हाइलाइटर का शुगर पैलेट है तो मैं उसी से लगाऊंगी। ये देखिए उसी से मैं लगाऊंगी और काफ़ी अच्छा है, शुगर का है तो लॉन्ग लास्टिंग भी है और काफ़ी अच्छा भी है। और उसके बाद सबसे पहले कर लेते हैं आईब्रो फिल। तो यहाँ पर हिलारी डोडा का आईब्रो पैलेट है और उससे पहले मैंने मेहंदी लगवा ली थी क्योंकि सावन makeup look है तो थोड़ा सा मेहंदी भी होना ज़रूरी है हाथों में, तो मैं कल गई थी मेहंदी लगवाने के लिए। तो यहाँ पर हिलारी डोडा आईब्रो पैलेट से हम आईब्रो को फिल कर लेंगे और आपने देखा कि आईब्रो फिल करने से बहुत ही अच्छा लुक आ जाता है, लुक आ जाता है। ये देखिए, और उभर के आईब्रो आती है। ये देखिए ग्रीन लाइट पता नहीं किस चीज़ की पड़ रही थी फ्रेंड्स, मैं समझ ही नहीं पा रही थी। थोड़ा मेरी लाइट भी गड़बड़ है, इस वजह से मेकअप की वीडियो भी नहीं आ पा रही है। आपको पता हो काफ़ी टाइम से मेरी मेकअप की वीडियो नहीं आ रही है, लेकिन मैंने सोचा लाइट तो अभी नहीं आई है, लेकिन चलो अभी इसी लाइट में हम मेकअप की वीडियो बनाते हैं। कमेंट में फ्रेंड्स ज़रूर बताना कि आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी है और लाइटिंग थोड़ी कम थी। तो यहाँ पर क्रीज लाइन पे हम लगा लेंगे हल्का सा रेड कलर, हल्का ब्राउन सा। क्रीज लाइन को हम कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद आई लिड पर हम लगाएंगे ग्रीन कलर। और हाँ, आपने देखा मैंने फिंगर से ही लगाया है क्योंकि मैं आपको बताऊं ब्रश जो है ये ऐसा नहीं है कि ब्रश से आप आई शेडो नहीं लगाएंगे तो अच्छा नहीं लगेगा। अगर आप फिंगर से भी लगाएंगे ना तो प्रॉपर ब्लेंड भी होता है और अच्छा सा लुक आता है। मैंने काफ़ी बार इसको ट्राई किया है, ब्रश से मेरा इतना अच्छा लुक नहीं आता है। और कोई ज़रूरी भी नहीं है कि अगर आपके पास ब्रश नहीं है तो आप आई मेकअप नहीं कर सकते हैं। तो मैंने अपनी फिंगर से ही ब्लेंड किया है और काफ़ी अच्छा लुक आया है, आपने देखना इसको। तो यहाँ पर मैंने उसके बाद मैं ग्रीन कलर लूँगी पैलेट में से और उसको पिक कर लूँगी और उसी को जो है आई लिड पर लगाऊंगी क्योंकि मेरी साड़ी में ग्रीन कलर भी है, इसी वजह से मैंने चूड़ियाँ भी ग्रीन डाली हुई हैं। तो मैं आपको बताऊं, मैं जो है ग्रीन कलर वो भी मैं ग्लिटर वाला ले रही हूँ, तो थोड़ा हैवी लुक दिखेगा ना, तो इस वजह से। तो मैंने यहाँ पर ग्लिटर वाला कलर ले लिया है और मैंने उसको आईलिड पर लगा दिया है।
और आज थोड़ी लाइटिंग की प्रॉब्लम है, इस वजह से थोड़ी सी आपको कम लाइटिंग लग रही होगी। और अच्छे से ये देखिए, अच्छे से मैं फिंगर से ही लगा रही हूँ, कोई भी ब्रश मैंने एप्लीकेटर नहीं मैंने लिया है। और आप देख सकते हैं कितना अच्छा जो है रिजल्ट इसने दिया है। ये देखिए, उससे पहले मैंने कंसीलर आईलिड पे लगा ही लिया था, तो और अच्छा जो रिजल्ट है वो और अच्छा उभर के आया है। तो यहाँ पर अब हम लगाएंगे अकमे सॉरी लकमे का आईलाइनर। और ये स्केच आईलाइनर है, काफ़ी अच्छा होता है ये। ये जो बिगनर्स हैं उनके लगाने के लिए बहुत ही इजी होता है लगाना, बहुत ही इजी हो जाता है। जेल आईलाइनर जो होते हैं उनसे थोड़ा सा दिक्कत होता है, लिक्विड आईलाइनर भी दिक्कत देता है। इस तरीके से ये स्केच आईलाइनर है। अगर आप बिगनर्स हैं, मतलब शुरुआती मेकअप की शुरुआत ही कर रहे हैं, तो आप इसको कैरी करिएगा अपनी मेकअप किट में। और देख सकते हैं आप आई मेकअप कितना अच्छा बना हुआ है। और ये मिरर देखिए एप्पल के शेप का है, मुझे ये बहुत ही पसंद आया, इसलिए मैंने ले लिया था। और उसके बाद मैं काजल जो है आउटर लाइनिंग पर लगाने वाली हूँ अपनी आँख पर, क्योंकि मेरी इस टाइम आँख जो है इतनी सेंसिटिव है, मैं आपको बता नहीं सकती हूँ कि इतनी, मतलब थोड़ा सा देखना आप, मैंने आउटर लाइन पे लगाया है काजल, उसके बाद भी मेरे जो है आंसू आ रहे थे, क्योंकि इतनी सेंसिटिव आई है इस टाइम मेरी, मैं बता ही नहीं सकती। काजल तो देखो मेकअप में लगाना ही पड़ेगा। और यहाँ पर मैं लगा रही हूँ ब्लू हेवन का काजल, भी मेरा लक्मे का था, और ये ब्लू हेवन का मस्कारा है। ये बहुत ही अच्छा मस्कारा है। और देख सकते हैं आप, मस्कारा जब भी लगाएंगे तो आप अपनी आंख में अंतर देखिएगा, बहुत ही बहुत ही अंतर हो जाता है। आप जो है एक बार लगा के देखिएगा। और इससे क्या है, जो भी आपके हेयर हैं, ये देखिए, वो स्ट्रेट हो जाते हैं और थोड़े बड़े से दिखते हैं, तो हमारी जो आई है वो अच्छी दिखती है। इस वजह से मस्कारा लगाना बहुत ही ज़रूरी रहता है। हाँ, वाटर प्रूफ होना चाहिए, मेरे तो सारी चीज़ें वाटर प्रूफ हैं। उसके बाद मैंने शुगर का ले लिया है कंटूर ब्लश हाइलाइटर पैलेट, तो यहाँ पर कंटूर कर लेंगे हल्का सा। उसके बाद हाइलाइटर ब्लश लगाएंगे और हाइलाइटर।
हल्की हल्की कंटूरिंग आप कर लीजिएगा, जहाँ भी आपका जो है फेस जो है हैवी दिखता है तो वहाँ पर आप कंटूरिंग कर लीजिएगा। देखिए जो चीक्स पर होगी तो उसको ऊपर की तरफ करना है इस तरीके से, और जो देखिए आप फ़र्क देख सकते हैं। तो और जो फेस मोटा होता है उसे पतला करने के लिए आप गर्दन से नीचे की तरफ लाएंगे, मतलब इस तरीके से कंटूरिंग करनी है। अब हम लगा लेंगे ब्लश। तो ब्लश को गाल से इधर कान की तरफ ले जाना चाहिए, तो इससे जो है ब्लश काफ़ी अच्छा लगता है। और आज ये ग्रीन लाइट पता नहीं किसकी पड़ रही है, मेरी वीडियो ही इसने ख़राब कर दी है। और ये हाइलाइटर मैं आपको बताऊं, ये हल्का सा यहाँ पर आगे और हल्का सा वहाँ, ये देखिए इस तरीके से अगर आप, आप हाइलाइटर लगाएंगे। ये पैलेट मैं आपको अगर सच बताऊं तो ये पैलेट डेली पर्पस के लिए है। वीडियो में इसका जो है ज़्यादा रिजल्ट अच्छा नहीं आया है, लेकिन आप इसको अगर डेली में यूज करेंगे तो काफ़ी अच्छा पिगमेंटेड है, ये बहुत ही अच्छा है ये। और यदि फोरहेड पे भी लगा लेंगे और आई कॉर्नर पे लगाएंगे ना तो आँख जो है थोड़ी हाईलाइट दिखती है। और आईब्रो के नीचे भी लगा लेंगे ये इस तरीके से, तो आईब्रो आपकी हाईलाइट करने लगेगी, अच्छी दिखेगी। तो ये सब स्टेप होते हैं मेकअप में, बहुत ज़्यादा कुछ मेकअप में नहीं है। ये देखिए यहाँ पर लगाने से ना, ये देखिए फ्लॉलेस एकदम स्किन हो गई है, क्योंकि मैंने लगाया है कलर बार का प्राइमर, उससे जो है स्किन आपकी बहुत ही फ्लॉलेस हो जाती है। और यहाँ पर मैं लगा रही हूँ पिंक लिपस्टिक, जो कि मैंने नैनीताल से ली है। इसका मैंने रिव्यू डाल दिया है, आप चैनल पर चेकआउट कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा कलर है और ये जो है पिंक कलर होठों पे छोड़ती है। मैंने जब इसको रिमूव किया था, मैं अनरेडी विद मी जब करूँगी कभी तो आपको दिखाऊंगी। और ये लास्ट में मेरा हुआ फाइनल लुक। आपको ये कैसा लगा है वीडियो में ज़रूर बताना। ये देखिए मैंने ग्रीन रिंग डाली हुई है और उसके बाद ये देखिए आई मेकअप आप देख सकते हैं ग्रीन किया है मैंने और पिंक में थोड़ा सा ग्रीन कलर है, इस वजह से मैंने ग्रीन ज्वेलरी ग्रीन चोकर डाला हुआ है। और यहाँ पर ये मेरा मेकअप हुआ है कंप्लीट, कुछ नहीं है मेकअप में, आप ज़रूर देख के करिएगा, बहुत ही अच्छा मेकअप हो जाता है। ब्रश की कोई ज़रूरत नहीं है, आप हाथ से भी कर सकते हैं। उसके बाद मुझे ओपन हेयर अच्छे नहीं लग रहे थे तो मैंने क्या किया है, मैंने हेयर को जो है बन बना लिया है इस तरीके से। तो ये मेकअप आपको कैसा लगा है ज़रूर बताना और आप करिएगा। सावन आ रहा है तो आप सभी लोगों को हैप्पी सावन।
और आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। अगर आप इंस्टाग्राम पे फॉलो करें तो Gopi Tiwari इकतीस पचास मेरी आईडी है। वीडियो पसंद आए फ्रेंड्स तो लाइक, शेयर एंड।